करूडो अर्बो का व्यापार एसे ही चलता रहें। दोस्तो इस शडियंतर में उन महन लोगों का भी हाथ हैं जो केंसर का इलाज करते हैं। क्योंकि इनी के द्वारा ही फार्मासिटिकल में बन रहा सलो पोईजन केंसर से ग्रसित व्यक्तियों तक पहुचता हैं। और इन में इनका बहुत बड़ा हाथ है। कैंसर केते हैं। बाल उड़ जाते हैं और फिर धीरे धीरे समय निकालते निकालते रोगी मरता ही है। क्योंकि एक बार जब हमारे शरीर की कोशिकाय मर जाती हैं तो उसे हमारा शरीर दोबारा नहीं बना सकता है। और ये बात कैंसर का इलाज करने वाले मसीहाओ को अच्छे से बता होती है। व्यक्ति कैंसर से नहीं मरता हैं ध्यान दीजी दोस्तों बलकि जो ट्रीटमेंट उसे दिया जाता हैं उससे उसकी मोत होती है। और ये बात स्वेम राजीव दिक्षी जी ने भी कही थी कि कैंसर से जदा खतरनाक कैंसर का ट्रीटमेंट है। और treatment क्या हैं वो हमने आपको बता दिया हैं। इतनी सारी दवाओ के बनने के बाद भी केंसर जैसा रोग लाइलाज है। इसकी वज़े सिर्फ यही हैं कि वह कभी चाते ही नहीं कि केंसर जैसा भयानक रोग कभी सही हो। इसलिए बेअसर दवाईयों का बनना जारी हैं। पर केंसर का डर हमारे अंदर इस तरह से बिठाया गया हैं कि हम इसे लाइलाज मानते हैं। दोस्तों केंसर का इलाज संबव हैं। और केवल केंसरी नहीं, बलकि हर बिमारी का इलाज प्राकर्तिक तरीके से संभव हैं। प्राकर्तिक जड़ी बूठियों और पत्तों से आज भी कही जगों पर केंसर का इलाज किया जाता है। अब ही हम आपको एक महत्मन से मिलवाते हैं। इनका नाम है स्री संत भगवांदाज जी। ये चितोडगड के चंदीरिया रोड पर बिरला सिमेंट वरक्स की लेबर कॉलोनी में बावा घाड के नाम से प्रसिद्ध आश्रम में रहते हैं। और वहाँ पर ये कैंसर से पीड़ दिव्यक्तियों का इलाज करते हैं। इनका कैना है कि किसी भी बिमारी का इलाज प्राकरतिक तरीके से किया जा सकता हैं। और उन्होंने कई लोगों के असाध्य रोगों को ठीक करके इस बात को सिद्ध भी किया हैं। दोस्तों स्री संत भगवांदास जी को 2000 से अधिक जड़ी बूटियों का ज्यान है। इनी जड़ी बूटियों और पत्तों की मदद से वे असाध्य से असाध्य मरीजों को ठीक करते हैं। और ये सारे दुरलब जड़ी बूटियां बे अपने आश्रम में खुद उगाते हैं। इनका ये भी कहना है कि व्यक्ति बीना केमू थरिपी किये अगर आश्रम में आता हैं तो थड़ी स्टेज का कैंसर भी यहां ठीक किया जा सकता है। इनके आश्रम का पता आप नोट कर लीजिए और दिये जा रहे नंबरों पर कॉल करके भी आप इनसे बात कर सकते हैं। दोस्तो इसी आश्रम में राजीव दिक्षित जी तीन दिन ठेहरे थे और संत भगवान दास जी से उन्होंने आईरुवेद, अध्यात्म और इत्यास के बारे में अधबुद जानकर्य प्राप्त की और आपको तो पताई हैं कि राजीव दिक्षित जी कितने जिग्यासू दोस्तो ये बाते हमें स्वैम संत भगवान दास जी ने बताई हैं क्योंकि हम भी इनके आश्रम में दो दिन ठेहरे थे और उन्होंने आईरुवेद के बारे में ऐसी ऐसी दुरलब जानकारिया हमें दी हैं जिसे हम आगे आने वाली वीडियो के माध्यम से आप तक जरूर पहुंचाएंगे दोस्तो इस वीडियो को केवल आप अपने तकी सिमित ना रखें और इसे इतना फेलाएं कि फार्मसेटिकल वालों की चाल हर व्यक्ति को पता चले और लोग फिर से हमारे आईरुवेद की और लोटे ये मिशन आपके बिना संभव नहीं है इसलिए हर एक मित्र इस वीडियो को शेर करें